हेलो एवरीवन, नमस्कार। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel yes GoodLife में। आशा करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे, खुश होंगे। आज है रिपब्लिक डे और ये रिपब्लिक डे वाले दिन का ब्लॉग है। आप सभी को रिपब्लिक डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हम निकल गए हैं घर से क्योंकि मुझे जाना है आज कहीं पे। तो ये घर पे थे, इनकी छुट्टी थी। मैंने चलिए, कई दिनों से बुआ जी की, कई दिनों से नहीं बहुत दिनों से बुआ जी की तबीयत ख़राब चल रही है और अब उनकी जो है सीरियस चल रही है तबीयत, बहुत ज़्यादा जो है प्रॉब्लम में है। तो बस मैं जा रही हूँ बुआ जी से मिलने, मेरी बुआ जी उनको देखने जा रहे हैं क्योंकि अब जो है मेरठ वे दिखा चुके हैं कब से, कितने महीनों से बीमार थी, फिर उनका ऑपरेशन हुआ था, सर्जरी हुई थी, आ, पित्त की थैली निकली थी और अब तो उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई है। बीच में थोड़ा ठीक रही, आ, तो मेरठ में उनका इलाज अब नहीं हो सकता, मतलब डॉक्टर नहीं है उस हिसाब के, जो भी उनकी प्रॉब्लम चल रही है। अभी कुछ जो है नहीं हो रहा है क्लियर कि क्या है कैसे है, लेकिन जितना भी बता रहे हैं डॉक्टर कि जो उनकी पेनक्रियाज़ हैं उन्होंने काम करना बंद कर दिया है, खाना पीना वो नहीं ले रही हैं, बस लिक्विड थोड़ा बहुत ले लेती हैं। तो बस pray करिएगा उनके लिए, वे जल्दी से ठीक हो जाएं। कल उनको जो है जाना है दिल्ली, तो मैंने सोचा आज मैं मिल के आ जाती हूँ, शायद एडमिट होना पड़ जाए या कुछ भी हो सकता है, या फिर आ जाएं, ये तो अभी नहीं पता है, पर मेरा मन हो रहा था तो आज मैं जा रही हूँ। कल जाएंगी हॉस्पिटल क्योंकि जो बीमारी है वो शायद वहाँ पे जो है उसका ट्रीटमेंट हो सकता है। यहाँ पे हम मुजफ्फरनगर रुके थे फ्रूट लेने के लिए। मैंने जो है एक सामने से बातें करी थी, क्लिप बनाई थी, लेकिन उसमें आवाज़ ही नहीं आई, फिर वो मैंने इसमें से डिलीट कर दी। तो मैंने चलिए जो है ऐसे ही बस आज का व्लॉग शुरू कर लेते हैं। हालांकि मैंने वहाँ पे जाके आ, कुछ भी रिकॉर्ड नहीं करा था। देखो ऐसा मन बहुत मन दुखी हो रहा है क्योंकि मेरी बुआ जी जो है मेरे लिए बुआ जी ही नहीं है, मेरी बड़ी बहन, मेरी माँ, मतलब सब कुछ मुझे उनमें दिखता है। इस तरीके से हम पहले से रहे हैं कि ऐसा कुछ नहीं है कि बस बुआ जी है, जैसे नॉर्मली रिश्ते होते हैं वैसा नहीं है। अकेली मेरी बुआ है, अकेली मैं हूँ, तो एक एक लड़कियाँ हैं घर में। देखो जो बात कई बार ना मम्मी से भी मैं नहीं करती हूँ वो मैं बुआ जी से कर लेती हूँ। तो बस यही प्रार्थना है आप लोगों से, pray करिएगा कि वो जल्दी से ठीक हो जाएं, जो भी प्रॉब्लम है, और कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम ना निकले, क्योंकि अभी कुछ नहीं कहा जा सकता क्या है क्या नहीं। कम से कम 10 से 12 दिन हो गए हैं उन्हें आ, रोटी का एक टुकड़ा भी खाए, बिस्किट भी वो एक या आधा ही खा पाती हैं, तो इस स्टेज पे हैं। तो बस अब बुआ जी का घर आने ही वाला है, गांव आ गए हैं हम।
श्रेयांश बाकी सब घर पे ही हैं, बस मैं और ये आए हैं। वो क्लिप मैंने फिर हटा ही दी क्योंकि कुछ उसमें क्लियर ही नहीं हो रहा था, पता नहीं कैसे बनी। आज हरिद्वार में भी धूप निकली हुई है और यहाँ पे भी धूप निकली हुई है। यहाँ तो हम खैर लेट पहुँचे हैं तो धूप तब तक निकल गई होगी, सुबह तो कोहरा ही था, लेकिन हरिद्वार में बहुत ही थोड़ा सा था, जल्दी ही धूप निकल गई थी। बुआ जी का घर है वो बिल्कुल बाहर है, खेतों की साइड ही है एकदम, जो कहते हैं ना गांव से बाहर, तो गांव से बाहर है ही आ गया है मेरी बुआ जी का घर, जो बिल्कुल लास्ट वाला घर है, पहले भी मैं आपको दिखा चुकी हूँ। तो आज कुछ ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं किया था। देखिए धूप में लेटी हुई है बुआ जी, क्योंकि दिन में धूप निकलती है तो बाहर लिटा देते हैं और जब ठंड होती है तो अंदर चल जाते हैं। उसके बाद की शाम की क्लिप है ये, बुआ जी को लेके जा रहे हैं अंदर। नहीं रिकॉर्ड पर कर पाई क्योंकि इनके यहाँ पे ना कोई फंक्शन था तो बहुत लोग आ जा रहे थे बुआ जी को देखने के लिए, बहुत लेडीज़ आई हुई थी, तो फिर मैंने कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किया, अच्छा भी नहीं लगता। तो बस यहाँ पे अब जो है बुआ जी की जेठानी है, ये बहुत बार आ जाती हैं, बराबर वाला ही इनका घर है। उसके बाद हम बैठे रहे, काफ़ी लेट निकले, दिन ही छिप गया था, अंधेरा होने वाला था। बस ये है कल ये जाएंगी हॉस्पिटल जेपी देव जो नोएडा में पड़ता है, वहाँ पे इनका जो है आ, कुछ टेस्ट अल्ट्रासाउंड जो भी है, मुझे अभी इतना नहीं पता क्या होने वाला है, वो लास्ट होगा कि उसमें क्लियर हो जाएगा कि क्या है कैसे है, इन्फेक्शन है या क्या है, अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, अभी सिर्फ टेंशन है, टेंशन का माहौल है। फूफा जी बहुत परेशान, देखो घर वाले तो बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं जब देख रहे हैं दस बारह दिन से पेशेंट इस तरह से पड़ा हुआ है घर में, हमारा कोई भी हो देखिए तो खा पी नहीं रहा है तो बहुत दुख होता है, और आगे कुछ कहा भी नहीं जा सकता क्योंकि डॉक्टर कुछ बता ही नहीं रहे हैं मेरठ में। तो ये है नेक्स्ट डे, फिर रात को मैं लेट ही आई थी, मैंने कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किया था। नेक्स्ट डे मैं लग गई हूँ अपने काम पे, आ, खाना पीना हो चुका है सुबह का, और अब मैंने जो है ये ब्लॉग कंटिन्यू किया है। फिर याद ही नहीं आया, देखो जब प्रॉब्लम होती है ना तो कुछ याद नहीं आता। कपड़े सुखा के आ गई थी बाहर झाड़ू लगाने के लिए और फटाफट से झाड़ू लगाऊंगी। धूप अब निकलनी शुरू हो गई है, मतलब निकल जाती है, सुबह तो खैर रहता है कोहरा ठंड सी, लेकिन अब शाम दोपहर में ना जल्दी ही निकल जाती है, मतलब दोपहर से पहले, सुबह के बाद। तो बस यहाँ पे झाड़ू वगैरह लगा के मैं अंदर पोछा ये सारा काम करूँगी। और यहाँ पे आ गई थी गायें, तो यहाँ पे कुछ छिलके पड़े हुए थे उसके मटर के, इस तरह से ना हो जाते हैं सर्दियों में मूली के पत्ते, तो वो डाल दिए थे, ये यहाँ पे खा रही है। और अब मैं आ गई हूँ अंदर किचन में, तो यहाँ पे किचन का काम मैंने शुरू कर दिया है फटाफट से। और किचन में ज़्यादा काम तो आजकल होता नहीं है क्योंकि डिशवॉशर में बर्तन हो जाते हैं फटाफट से, और बस मैं किचन साफ़ करती हूँ, दो चार बर्तन बड़े बड़े करती हूँ और फिर फट से जो है काम किचन का हो जाता है, क्योंकि फिर शॉप पे भी जाना होता है। तो झटपट से मैंने कर लिया है अपना काम। सोचा चलिए जो है ब्लॉग कल का थोड़ा सा मैंने किया था और फिर उसके बाद कर ही नहीं पाई।
तो आ, बस मैंने आज का ब्लॉग कंटिन्यू किया। अब मैं कर रही हूँ, थोड़ा सा ना हो जाता है गैस कई बार, कल मैं झटपट में करके चली गई थी जल्दी जब कहीं जाना होता है, फिर नेक्स्ट डे अच्छे से एक दिन भी ढंग से काम ना करो ना तो काम फैल सी जाता है। तो बस यहाँ पे मैं गैस वगैरह अच्छे से साफ़ कर रही हूँ। डेली मैं ऐसे नहीं करती, डेली नहीं डालती ये जो लिक्विड वगैरह होता है जेल, विम विम जेल, उसी से करती हूँ ना, तो डेली नहीं करती। डेली मैं गीले कपड़े से कर देती हूँ। लगता है कि पराठे बनाए हैं या फिर थोड़ा सा गंदा दिख रहा है, उस दिन मैं करती हूँ। ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि डेली करती हूँ, एक दिन छोड़ के एक दिन करती हूँ, ऐसा नहीं है। क्योंकि गीले कपड़े से गर्म पानी में ना बहुत अच्छे से हो जाता है। और मेरे यहाँ पे छोटा सा जब से मैंने गीज़र लगवाया था ना किचन में, बहुत ही फ़ायदा हो रहा है, बहुत ही अच्छे से साफ़ सफाई हो जाती है और सर्दी भी नहीं लगती। तो बस ऐसे ही जो है कपड़ा मैं टाइल्स पे भी अच्छे से रगड़ के अच्छे से टाइल्स को भी पोंछ दूँगी। टाइल्स पे भी जो है छींटे आ ही जाते हैं, चाहे हम कितना भी बचा के कर लें, कितना भी कवर करके कर लें, और वाइट टाइल्स पे तो बहुत ही ज़्यादा दिखते हैं। तो बस यहाँ पे मेरी साफ़ सफाई जो है कंप्लीट होने वाली है। फिर मेरा बचेगा लास्ट में पोछा। पोछा आजकल श्रेय लगा देता है क्योंकि वो घर पे ही है, अब उसकी भी छुट्टियाँ ख़त्म होने वाली है। उसको जाना था नानी के घर, आ, मतलब मेरे मायके, उसका मन कर रहा है। देखो बच्चों का करता है और वो चला जाता है, आपको पता ही पहले से, लेकिन नहीं जा पाया क्योंकि मेरे काम इतने रहते हैं, मैं शॉप पे रहती हूँ तो घर में वो रह लेता है तो ज़्यादा वो नहीं होता। पर उसको देखती हूँ एक दो दिन के लिए ज़रूर भेज दूँगी, बच्चों को अच्छा नहीं लगता देखो इस तरीके से। फिर से कॉलेज शुरू हो जाएंगे, फिर डेली का वही रूटीन। तो बस ऐसा कुछ चल रहा है। अब सीधा आपसे मिल रही हूँ रात को खाने के टाइम पे। कढ़ाई चढ़ाई है, उसमें सरसों का तेल गरम कर लिया है। यहाँ पे मैं बना रही हूँ kadhi pakoda. तो यहाँ पे डाल दिया है इसमें मेथी दाना, और मेथी दाना हल्का सा हो जाता है। फिर इसमें जो है ऐड कर दूँगी मैं प्याज। सूखी लाल मिर्चें डालती हैं तीन, बहुत अच्छी लगती हैं। हींग डाल दिया है, हींग पहले नहीं डाला था क्योंकि हींग ना ही बारीक वाला है तो वो हो जाता है, जल्दी ही भुन जाता है। प्याज डाल दिया है, लहसुन के साथ चॉप कर दिया था श्रेय ने। तो ये सारा कुछ तैयारी तो पहले ही हो जाती है। अब इसको मैं यहाँ पे गोल्डन सा कलर आने तक भून लूँगी। सूखी लाल मिर्ची कौन कौन कढ़ी में डालता है, बहुत अच्छी लगती हैं। तो ये देखिए यहाँ पे जो है हल्का सा कलर आ गया है, और कलर आने के बाद फिर इसमें रूटीन के थोड़े से मसाले मैं ऐड कर दूँगी।
धनिया, हल्दी और जो है red chilli, Kashmiri red chilli डाली है, कलर बहुत अच्छा आता है, तीखे वाली भी डालती हूँ। तो ये सब डाल दिया है और अब यहाँ पे मैंने ये बेसन का घोल इसमें डाल दिया है, छाछ और बेसन का। छाछ किस तरीके से बनाती हूँ, या तो जो है मैं जामा लगाती हूँ, मलाई को वो रख लेती हूँ, कुछ उसमें दही ऐड कर लेती हूँ, या फिर दही को ही फेंट के कई बार बनाना पड़ जाता है। तो यहाँ पे मैंने इसमें जो है ये डाल दिया है, लेकिन अभी थोड़ा सा बचा लिया है। ज़्यादा मुझे लग रहा था कि थोड़ा सा ना इसको अच्छे से पका लूँ, बॉयल आ जाएगा, तो उसको मैं बाद में मिक्स करके ऐसे डाल दूँगी, क्योंकि कई बार ना जब कढ़ाई ऊपर तक आ जाती है मिक्स करने में फिर दिक्कत होती है। तो ये देखिए अब चलाते इसको रहना है जब तक इसमें बॉयल नहीं आ जाता। और मैं बना रही हूँ kadhi pakoda, तो उसको श्रेय चला देता है। यहाँ पे मैंने कढ़ी के लिए बेसन ले लिया है और यहाँ पे भी कैमरा जो है कैप्चर नहीं कर पा रहा, वाइट वाइट सा आ रहा है। बेसन लिया है, थोड़े से उसमें थोड़े थोड़े से सारे मसाले डाल दूँगी, हल्दी, मिर्च, धनिया, गरम मसाला, सॉल्ट, तो ये सारा कुछ, नमक भी टेस्ट के हिसाब से। और इसको अच्छे से मिक्स करके पानी डाल के इसका बैटर तैयार कर लेंगे पकौड़े बनाने के लिए। सब्जी की कढ़ी जो होती है ना, वेजिटेबल कढ़ी सब्जी वाली, तो वो बहुत जल्दी बन जाती है, उसमें कुछ तामझाम नहीं करना पड़ता। और ज़्यादातर सर्दियों में वेजिटेबल कढ़ी ही बनती है, अच्छी भी लगती है, जिसमें मटर, गोभी, आलू इस तरीके से डाल के हम बनाते हैं। होती सिंपल है बिल्कुल। तो यहाँ पे ये मेरा बैटर तैयार हो गया है। अब इसके मैं पकौड़े बना लूँगी और कढ़ी में भी बॉयल आ गया है। इसमें भी डाल दूँगी सॉल्ट, क्योंकि अभी तक इसमें नहीं डाला था मैंने। हाँ, कई बार ना फट जाती है कढ़ी, तो बॉयल आने के बाद डाल देती हूँ। और जो वेजिटेबल कढ़ी होती है ना, उसमें तो मैं पहले ही डाल देती हूँ, क्योंकि वेजिटेबल भी फिर कुक होती हैं, सॉल्ट के साथ जल्दी हो जाती हैं। तो ये कढ़ी तो पकती रहेगी। kadhi pakoda है तो कढ़ी में तो कुछ नहीं करना, पकौड़े बनेंगे बाद में डाल देंगे। कढ़ी पहले पूरी तरह से पक जाएगी तभी इसमें जो है मैं पकौड़े डालती हूँ, क्योंकि पकौड़े डालने के बाद ना ज़्यादा टाइम कढ़ी पकती नहीं है। यहाँ पे कढ़ाई मैंने दूसरी ले ली है और इसमें बस थोड़ा-थोड़ा जो है बैटर उठाया और छोटे-छोटे पकौड़े बना के तैयार कर लूँगी। kadhi pakoda किस किस को पसंद है वो बताइएगा कमेंट करके। आप कमेंट नहीं करते हो, बहुत कम कमेंट मेरे ब्लॉग पे आते हैं, हालाँकि ब्लॉग आपको पसंद आता है। तो ये देखिए, ये बड़े ही अच्छे से सॉफ्ट सॉफ्ट पकौड़े बन के तैयार हो गए हैं। मीडियम आंच पे इनको सेक रही हूँ, जिससे कि अंदर तक बेसन अच्छे से सिक जाए। और यहाँ पे क्या किया मैंने, कड़छी नहीं उठाई, जो है चम्मच से ही निकाल लिए मैंने। चलो छोड़ो, इतने के लिए क्या मैं कड़छी उठाऊँ, तो ऐसे भी मैं कई बार आलस के काम कर लेती हूँ। और यहाँ पे पकौड़े भी हमारे जो है बन गए हैं।
ये देखिए कलर भी बड़ा ही अच्छा सा आया है और सच में पकौड़े बहुत ही सॉफ्ट बने थे। कढ़ी भी पक्के तैयार हो गई है। ये देखिए ऊपर जब ये हो जाता है ना red colour, Kashmiri red chilli का आ जाता है, तो यहाँ पे हमारी कढ़ी डन हो जाती है। और थोड़ी सी मैंने ये पतली रखी है क्योंकि इसमें क्या होता है फिर पकौड़े जो अंदर डालते हैं ना कढ़ी के अंदर, तो वो थोड़ा सा सोख लेते हैं कढ़ी को या जो भी इसमें लिक्विड होता है ना, तो इसलिए फिर कढ़ी बहुत ज़्यादा थिक होता हो जाती है पकौड़े वाली। वेजिटेबल कढ़ी थिक नहीं होती है, हमेशा पतली रहती है, लेकिन ये हो जाती है, तो इसको थोड़ा सा ना मैं पतली रखने की कोशिश करती हूँ। गरम मसाला अच्छे से मिक्स कर दिया था और ये डाल दिए इसके अंदर पकौड़े और बस बॉयल साथ साथ आ रहा है। अब इसको जो है ज़्यादा टाइम नहीं पकाऊंगी, बहुत ही थोड़े से टाइम पकेगी और कढ़ी हमारी तैयार हो जाएगी। सच में कढ़ी बहुत टेस्टी बनती है। इस तरीके से आप बना के देखिएगा। हालांकि सब इस तरीके से ही बनाते हैं, पर सबका ना टेस्ट अलग होता है कढ़ी का। और यहाँ पे बस मेरे चावल भी बन रहे हैं, तो kadhi pakoda चावल बन के तैयार हो जाएंगे। ये हमारा आज का डिनर रात का रहने वाला है। ये लग गई है सिंपल तरीके से थाली में कढ़ी चावल, गर्मा गर्म सर्दियों में बहुत अच्छे लगते हैं। आ जाइए आप लोग भी। और आज के व्लॉग में इतना ही। कुछ भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब मिलती हूँ आपसे बहुत जल्द आने वाले को नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.